हालो गाइज वेलकम बैक टो आर यूट्यूब चैनल इस आकाश अनकुल्दीप एन यू आर वाचिंग दीप ब्रादर्स तो दोस्तो आज का वीडियो होने वाला है दीवीएस एन टॉर्क 2020 वर्शन के बारे में आज इसका एक पूरा ओर्वियो हम लोग देने वाले हैं तो वीडियो में बने रहे हैं और एक बात अब लोग प्लीज चैनल को सब्सकाइब कर दीजिए क्योंकि बहुत लोग वीडियो देखते पर चैनल को सब्सकाइब नहीं करते और इतना मैनत के बाद अगर नहीं बढ़ रहा है तो वीडियो बनाने का दिल नहीं करता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं TVS & Torque 125 लास्ट यर इंडिया में वन अप दे बेस्ट स्कूटर रहा है जिसका परफॉर्मेंस और डिजाइन यूद को काफी अट्राट कर चुका है जो लोग मोटर साइकल से स्कूटी में शिफ्ट हो रहे हैं वो लोग TVS & Torque और सुजू की बग मैन को बहुत ही जादा पसंद कर रहे हैं तो बात करते हैं इसके इंजिन स्पेसिफिकेशन के बारे में तो ये एक 124.8 cc सिंगल सिलिंडर एर कूल एंजिन के साथ में आता है जो की एक BS6 कंप्लाइंट फ्यूल इंजेक्टेड एंजिन है इसका मैक्सिमम पाउर है 9.1 bhp at 7000 rpm और मैक्सिमम टॉर्क है 10.5 nm at 5500 rpm इसके दोनों पैरों में 12 winch का alloy wheel लगा हुआ है with tubeless tire इसके front में telescopic suspension लगा हुआ है with hydraulic dampers और rear में coil spring with hydraulic damper लगा हुआ है इसका overall length है 1861 mm और इसका ground clearance है 155 mm और curve weight है 118 kg ये scooter तीन वेरियंट में एवेलेवल है एक N-Torque 125 with drum brakes एके N-Torque 125 CC with disc brake और एके race edition जिसमें disc brake लगा हुआ है और इसका headlight पुराई दूसरे variant से अलग दिखता है और इसके body में racing का थोड़ा बहुत stickering किया गया है TVS N-Torque 125 7 colors में एवेलेवेल है matte yellow, matte red, metallic blue, metallic gray, metallic red, matte silver और matte black और जो race edition उसमें matte black, metallic black और metallic red शामिल है इसका जो instrumental console है यह fully digital है यह last year की तरह इसमें कुछ changes किया नहीं गया है इसमें आपको सब कुछ digital मिल जाता है प्लस आपको mobile app connectivity और GPS navigation में मिल जाता है इसका under seat storage काफी बड़ा दिया गया है और उसमें USB charging socket भी included है इसमें एक LED daytime running light भी दिया गया है फ्रेंड में आपको halogen head lamp मिल जाता है और rear में LED tail lamp दिया गया है इसका जो turn signal से वो normal bulb indicator आता है यह TBS के combined braking system से भी equipped है जो एक brake दबाओगी तो दूसरा brake भी काम करेगा इसका fuel tank capacity है 5.8 liters का और reserve fuel capacity है 1 liter का और जो इसका mileage मिल जाता है वो 42-45 km के आसपास तो आपको 245 km के आसपास riding range मिल जाता है company officials के हिसाब से इसका top speed है 95 km per hour वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज चैनल को subscribe कर जीजिए अब बात करते है price की इसका जो best variant है उसका price है 85,000 रूपीज और जो mid variant है उसका price है 89,000 के आसपास और ये top variant याने की इन टॉर्क 125 रेस एडिशन उसका price हो जाता है आपका 93,000 रूपीज एस पर West Bengal price TBS Intor one of the best selling scooter रहा है तो आप scooter आपको लेना है तो ये आपके लिए अच्छा option हो सकता है तो आज के लिए इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब का बटन भी दबा दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए धिक्स वर वाचिंग इस व्वाचिंग बटन रायव जबगान रोगा है